हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। क्या आप जानना चाहते हैं कि tubeBuddy में आपका वीडियो का सेटिंग इस तरह से सब ग्रीन दिखे? तो इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए। मैं इसका कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। अगर यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को Subscribe करके घंटी को दबाकर ऑल पर प्रेस कर देना ना भूलें। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड, हम यहाँ पर tubeBuddy को ओपन करेंगे। अगर आप यूट्यूबर होंगे तो आपके पास भी यह tubeBuddy application होगा, नहीं होगा तो इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। हम यहाँ पर इस वीडियो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं upload high res thumbnail, ये ग्रीन है। Add tag to your title, ये भी ग्रीन है। Add tag to your description, ये भी ग्रीन है। टाइटल लेंथ, ये भी ग्रीन है। टैग लेंथ, ये भी ग्रीन है। ऐड कैप्शन, ये भी ग्रीन है। ऐड कार्ड, ये भी ग्रीन है। ऐड एंड स्क्रीन, ये भी ग्रीन है। ऐड टू प्लेलिस्ट, ये भी ग्रीन है। यह सब आप कैसे ग्रीन कर सकते हैं, इसी के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एक हम दूसरा वीडियो को ओपन करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं upload high res thumbnail, यह ग्रीन नहीं है। सबसे पहले मैं इसी को ग्रीन करके बताने वाला हूँ। बाद में add tag to your title, add tag to your description, title length इत्यादि के बारे में बताऊंगा। Upload high res thumbnail, इसको ग्रीन करने के लिए हम pixellab में चलेंगे। उसके लिए हम pixellab को ओपन करेंगे, क्योंकि मैं pixellab से थंबनेल को बनाता हूँ। इसको हम इस पर क्लिक करके डिलीट कर देंगे। उसके बाद हम थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, इमेज साइज पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कस्टम पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर यूट्यूब थंबनेल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एक थंबनेल को लाएंगे। उसके लिए प्लस पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, ब्राउज़र पर क्लिक करेंगे, इमेज पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम pixellab पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर सब हमारा थंबनेल ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम इस थंबनेल को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम इस थंबनेल को यहाँ पर सेट कर देंगे इस तरह से।
उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से इसको लॉक कर देंगे। थंबनेल रेडी होने के बाद इसको सेव करने के लिए हम यहाँ पर इस आइकन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद सेव एज इमेज पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद JPG इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से हम PNG को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर कस्टम पर क्लिक करेंगे। यहाँ से हम अल्ट्रा को सिलेक्ट करेंगे। हम कस्टम पर इसको सेव कर लेते हैं गैलरी में, इसलिए हमारा थंबनेल वहाँ पर ग्रीन नहीं हो पाता है। आप भी अपने थंबनेल को इस तरह से सेव करेंगे, PNG और यहाँ पर अल्ट्रा। उसके बाद आप सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम YT studio को ओपन करेंगे। यहाँ पर कंटेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम उस वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे जिसका थंबनेल ग्रीन नहीं हुआ था। थंबनेल को चेंज करने के लिए आप इस एडिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस एडिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर चेंज पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद जो हमने अल्ट्रा पर थंबनेल को सेव किया था उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। डन पर क्लिक कर देंगे। सेव पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम tubeBuddy को ओपन करेंगे। उस वीडियो को यहाँ से ओपन करेंगे जिस वीडियो का थंबनेल ग्रीन नहीं हो रहा था। आप यहाँ पर देख सकते हैं upload high res thumbnail यह ग्रीन हो गया है। अगर आप भी इसी तरह अपने थंबनेल को यहाँ पर ग्रीन करना चाहते हैं तो मैं जैसा बताया हूँ वैसा ही अपने थंबनेल को pixellab से या किसी भी लैब से सेव करेंगे अल्ट्रा पर। उसके बाद यह प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद add tag to your title, इसको ग्रीन करने के लिए आप अपने टाइटल में कम से कम 2 टैग को इंटर करेंगे, तब यह जाकर ग्रीन होगा। Add tag to your description, इसके लिए आप अपने टाइटल में जो टैग लिखे हैं उसको डिस्क्रिप्शन के फर्स्ट लाइन में कॉपी करके पेस्ट कर देंगे तो आपका यह ग्रीन हो जाएगा। टाइटल लेंथ को ग्रीन करने के लिए आपका टाइटल का कैरेक्टर लेटर 80 लेटर से कम होना चाहिए। 80 लेटर से ओवर होगा तो यह टाइटल लेंथ ग्रीन नहीं होगा। टैग लेंथ, आप जो वीडियो में टैग यूज करते हैं उन टैगों का लेंथ 500 कैरेक्टर से कम होना चाहिए और 300 से ऊपर होना चाहिए, तभी यह आपका ग्रीन हो पाएगा। मेरा यहाँ पर ऐड एंड स्क्रीन ग्रीन नहीं है। इसको ग्रीन करने के लिए वीडियो में एंड स्क्रीन लगाना होगा। इसको कैसे लगाते हैं चलिए मैं उसको भी बता देता हूँ। उसके लिए हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे।
यहाँ से यूट्यूब को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। आप यहाँ पर अपने लोगो पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर व्यू your channel पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर कस्टम चैनल पर क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पर थोड़ा वेट करेंगे। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। आप इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे इस तरह से। यहाँ पर आप इस आइकन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका सब वीडियो शो होगा। जिस वीडियो पर एंड स्क्रीन लगाने का है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद इसको स्वाइप करेंगे। यहाँ पर सब टाइटल, एंड स्क्रीन, कार्ड्स का ऑप्शन दिया हुआ है। एंड स्क्रीन लगाने के लिए आप इसी पर क्लिक कर देंगे। एंड स्क्रीन लगाने का यहाँ पर बहुत एलिमेंट दिया हुआ है। यहाँ से आप किसी एक को सिलेक्ट कर लेंगे। अगर दो वीडियो लगाने का है तो इसको सिलेक्ट कर लेंगे। अगर एक वीडियो एक सब्सक्राइबर लगाने का है तो इसको सिलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पर इसी को सिलेक्ट करेंगे, टू वीडियो। उसके बाद आप यहाँ पर चूज स्पेसिफिक वीडियो पर क्लिक कर देंगे। जिस वीडियो को आप लगाना चाहते हैं एंड स्क्रीन में यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। दूसरा वीडियो लगाने के लिए आप मोस्ट रिसेंट अपलोड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप चूज स्पेसिफिक वीडियो पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से दूसरा वीडियो को सेलेक्ट कर लेंगे जिसको आप लगाना चाहते हैं एंड स्क्रीन में। उसके बाद इसको स्वाइप करेंगे। आप देखिए यहाँ पर एंड स्क्रीन को इस तरह से सेट कर देंगे। एंड स्क्रीन सेट करने के बाद आप यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका एंड स्क्रीन सेव हो जाएगा। उसके बाद हम बैक जाएंगे और tubeBuddy में चेक करेंगे। आप देख सकते हैं इस वीडियो में मेरा सब ऑप्शन ग्रीन हो गया है। यहाँ पर एंड स्क्रीन भी ग्रीन हो गया है। वीडियो को आप किसी भी प्लेलिस्ट में ऐड करेंगे तब यह ग्रीन होगा। इस तरह आप अपने वीडियो को इस तरह से सेटिंग करके tubeBuddy में ऑल ऑप्शन को ग्रीन करा सकते हैं। I hope इस वीडियो की जानकारी आपकी थोड़ी भी काम की हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा एक प्यारा सा कमेंट कीजिए तथा मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में ऐसे ही वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।